तो हे गाइस वैलकूम टू माई नू ब्लॉग के ऐसो आप सभी आई होप आप सब अच्छा होंगे मेरे ब्लॉग में आपका स्वागत है और आज हम अपने गाम में पूरा गर बताने वाले हैं तो देखते रहेगा मेरे ब्लॉग में तो ये दादी हमको बूला रही है तो ये दादी हमारी है तो ये अमरा गावे देखो गाईस ये अमरा गारे देखो अभी हम अंदर चलते हैं देखो गाईस ये अमरा गारे पुराने जमाने का ये अंदर से ऐसा है कुछ यहां पर सौचा लए है और यहां पर ये वाड़ा है तो यहां से ऐसा है देखो ये गर और यहां पर ट्वाइलेट और बातरूम है वहां पर भी यहां पर टैरी से तो अब यह उपड़ चलते हैं यह पूरा टैरी से देखो यह हमारा गाव का नजार आवा देखो गाईस यहां से कुछ ऐसा है हमारा गाव मैं टैरी से उपड़ चड़ गई वाड़ी देखो वह सामने मंदीर है वहां तो अब ही हम चलते हैं नीचे यह गेट है अंदर भी से खुलते हैं यह गेट है अंदर भी से खुलते हैं यह एक रूम है सामन पढ़ा है यहां पर यह स्टोरेज रूम है यहां पर यह अंदर यह अमरे गाव का गार यह देखो यह अमरे खीचा ने छोटा सा है यहां पर मेरी ममी बरतन दो रही अभी और यहां पर हम सोते हैं यहां पर मैं यूग वहां पर दादी और यहां पर पापा वहां पर ममी यहां पर कुछ सामान पड़ा है और यह हमारे बैग है और यह एक और रूम है अंदर तो यह खोलते हैं अभी लाइट ओं करते हैं और यह देखो यहां पूरा आने जमाने का पड़ा हुआ है गाइस यह सब मेरी दादी का है तो यह रूम है अमर तो यह देखो तो अभी हम बाग गए बार यह पापा सो रहे हैं अभी जय तो यह लगगा पापा गाम में बहता चांट करें का खाना पीना पी अपी शूदे तो गिए वाशी के लोग सब सिंपल सबकें अधि यह लूगया गुंगेट परता बहुत तो इस फिदर लाज परता बहुत चलती है मेता इधर की डोकरिया देखो वो रही मेरी दादी क्या दादी दादी नहां के आई अभी ना लिया तो कपड़े सुका रही है दादी तो अभी हम दूसरा रूम बताने वाले यहां पर यह पटा रहा पड़ा है मेरी दादी का इसमें बहुत सामान है देखो गाईज यह हमारा पटा रहा है और यह और गेट है हमारे दो गेट है एक यहां से और एक महां से तो देखो यह रूम है पर खाली है यहां से बाहर चलते हैं अभी हम यह बंद करते हैं और बाहर का नजारा बताते हैं आपको अभी तो यह था अमरा बाहर का घर का नजारा देखो गाइस जो पीछे वो अमरा जारे काम है तो अभी हम चलते हैं अंदर दूप बहुत है अभी और यहां से है साई देखो को वी कि यह नहीं नहीं ते बाहर मैं